नमस्कार दोस्तों, अभिवादन स्वीकार करें लोकेश त्रिपाठी की तरफ से। और आज आप हम, हम आपसे एक पाँच मिनट की वार्ता करने आए हैं। पहली बार है कि हम पढ़ाई लिखाई की बात नहीं करेंगे, हम मनोभावों की बात करेंगे। यह बात करना मैंने जरूरी समझा। जरूरी इसलिए समझा कि एग्जाम के दो तीन दिन ही बचे हुए हैं और जब एग्जाम चंद दिनों में रह जाता है तो मनोभावों का बड़ा रोल हो जाता है हमारे एग्जाम में सफलता के लिए। एक कहावत कही जाती है ना कि रणभूमि में लड़ने से पहले मनभूमि में लड़िए। ये दो तीन दिन आपके एग्जाम तक के दो तीन दिन इस बात के लिए बड़े मायने रखते हैं कि आपकी मानसिक स्थिति कैसी है, आप कितना स्थिर हैं, कितना आराम से हैं और कितना प्रसन्न हैं। क्योंकि यूपीएससी का जो prelims एग्जाम है सिर्फ इस बात का एग्जाम नहीं है कि आपको सूचनाएं कितनी आती हैं, आपके कॉन्सेप्ट कितने मजबूत हैं, इस बात का भी एग्जाम है कि आप कितना दबाव झेल सकते हैं। याद रखिएगा, फिर से मैं कह रहा हूं, इस बात का भी एग्जाम है कि आप कितना प्रेशर हैंडल कर सकते हैं, कितनी बढ़िया से हैंडल कर सकते हैं। तो आपने सालों भर फैक्ट पढ़े हैं, आपने सालों भर कॉन्सेप्ट पढ़े हैं, आपने सालों भर विषय को समझा है। आज मैं आपको समझा रहा हूं बस पांच मिनट में कि आप प्रेशर कैसे हैंडल करेंगे। तो दो तीन बातें याद रखिएगा। सबसे पहली बात तो आज से लेकर के एग्जाम के दिन तक अब कुछ नई चीज पढ़ना नहीं है, किसी किताब की दुकान पर जाकर किताबों की तरफ देखना भी नहीं है कि आ गया है ये उठा लेते हैं वो उठा लेते हैं, ऐसा कुछ नहीं करना है। किसी दोस्त से ये डिस्कशन नहीं करना है कि तुमने क्या पढ़ा हमने क्या पढ़ा। किसी से सवालों की पूछा पाछी नहीं करना एग्जाम के पहले। कोई आ जाता है ये बताओ ये रिपोर्ट में भारत का कौन सा स्थान है, ये रिपोर्ट में कौन सा स्थान है, इसका फैक्ट बताओ, ये सब नहीं करना है। क्योंकि हो सकता है कि सामने वाला कुछ ऐसा पूछ दे जो आपको नहीं आ रहा हो, तो आपको लगेगा कि हमारी तो कुछ तैयारी ही नहीं है। हो सकता है आप किताब की दुकान पर जाएं, कोई बुकलेट, कोई करंट की बुकलेट कुछ ऐसा उठा लें, उसको पलटे तो सब कुछ नया मिले, आपको लगेगा कि हमारी तैयारी ही नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है, आपकी तैयारी अच्छी है। तो ये काम नहीं करना है। दूसरा काम ये करना है कि आज से ही अपने आप को अपने भीतर एक ऐसा भाव पैदा करना है कि अरे हम तो खूब पढ़े लिखे हैं, मामूली सा एग्जाम है, जाएंगे prelims में थोड़ा जीएस से खेलेंगे, थोड़ा सी सेट से खेलेंगे, थोड़े मजे लेंगे, बस एग्जाम दे करके आ जाएंगे। एग्जाम ही तो है, जिंदगी थोड़े है, आते जाते रहता है। इस भाव को भरना है, खुद को प्रसन्न रखना है। और याद रखिएगा, व्यक्ति खु-, सिर्फ खुद को ही प्रसन्न रख सकता है, दूसरा उसे प्रसन्न नहीं कर सकता। जब इस भाव से जाएंगे करे हम तो ब-, बढ़िया पढ़े लिखे हैं, एग्जाम ही तो है, जिंदगी थोड़े है, जाना है एग्जाम से खेलना है, जो होगा देख लेंगे, तो आप पर सारा प्रेशर निकल जाता है। और जब प्रेशर निकल जाता है ये क्या काम करता है अब मैं बताने जा रहा हूं।
जिसे कहते हैं एग्जाम हॉल की रणनीति। एग्जाम हॉल में पेपर आपके सामने आएगा, आप पेपर खोलिएगा, 10 मिनट में एक सरसरी निगाह डाल दीजिएगा, और जब 10 मिनट में एक सरसरी निगाह डालिएगा तो जो जो ऐसा क्वेश्चन रहेगा जिसको आपने सुना भी हो उस पर ट्रिक मारते जाइएगा, गोल करते जाइएगा, गोल करते जाइएगा। जिसको सुना ही ना हो कभी उसे छोड़ दीजिएगा। यूपीएससी की कोई कितनी भी तैयारी क्यों कर ले, क्यों ना कर ले, कोई भी व्यक्ति, जितने लोग एग्जाम देने जाते हैं, कम से कम आपको 30, 32 सवाल, 35 सवाल तक ऐसे मिलेंगे जो आप पहली बार देख रहे होंगे, पहली बार सुन रहे होंगे। इनसे घबराना नहीं है, ये आपके साथ नहीं सबके साथ होता है, चाहे कोई 100 साल तैयारी कर ले। जो टॉप भी करेगा इस साल ना, उसको भी लिए भी 30-35 सवाल एग्जाम में ऐसे रहेंगे जो पहली बार वो देख रहा होगा, जो पहली बार सुन रहा होगा। इससे घबराना नहीं है, ये सबके साथ होता है, ये यूपीएससी का माया जाल है। तो पहला काम यही करना है कि पेपर उठाना, पढ़ते जाना है। जिन जिन सवालों को आ रहा है, नहीं आ रहा है, ये नहीं देखना। जिन जिन सवालों को आपने देखा है, सुना, नजर से गुजरे हैं, उनको गोला मारते चले जाना, शेष को छोड़ देना। शेष की तरफ देखना ही नहीं है, दिमाग ही नहीं लगाना है, क्योंकि जिनके बारे में आपने कभी नहीं सोच सुना है, जाना है, उन पर तुक्का जब लगाते हैं तो तुक्के हमेशा गलत होते हैं। तो जब आप पहली बार में ही 10 मिनट में ही आप 30 से 35 सवाल ऐसे छांट देंगे जिसकी तरफ आपको देखना ही नहीं है, एग्जाम हॉल में पढ़ना ही नहीं है। अब आपके पास बच गए 60 से 65 सवाल, 70 सवाल, टाइम बच गया। अब दूसरे बार में क्या करना है कि जो जो गोला मार मारे हैं उनमें से दूसरे शिफ्ट में वे सवाल जो पहली नज़र में आपको हिट कर रहे हैं उनको ट्रिक मार देना है, उनके ऑप्शन पर ट्रिक मार करके ओ एम आर सीट को भर देना है। अगर आपके पास ऐसे 25 सवाल तक मिल गए जो आसान है, जो आपको आ रहे हैं, तो आपका UPSC Prelims हो रहा है। वह व्यक्ति जिसको एग्जाम हॉल में जाने से 25 सवाल तक, 20 से 25 सवाल के बीच पहली नज़र में आ रहे हैं, वो प्री पास करता है। मैं बताता हूं कैसे। जब आप पहली नज़र में जो आपको सवाल आते हैं वे आसान सवाल रहते हैं। यूपीएससी अपने पेपर में 25 सवालों तक आसान सवाल डालता है। यूपीएससी की सफलता विशेष करके prelims में इस बात से तय होती है कि आपके आसान सवाल गलत नहीं होने चाहिए, कठिन सवाल खूब गलत हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता। दरअसल ये इसलिए होता है क्योंकि मान लीजिए 6 लाख लोग परीक्षा देने में बैठ रहे हैं, जो आसान सवाल है उसको तो 5 लाख लोग करेंगे, जो कठिन सवाल है उसको तो 1000 लोग करेंगे, 500 लोग करेंगे। यदि आपने आसान सवाल गलत किया तो 5 लाख लोगों से कंपटीशन में पीछे हो जाते हैं, कठिन सवाल गलत किया तो 500 लोगों से पीछे हो। इसलिए तुरंत आसान सवाल 20 से 25 सवाल निकाल लेने हैं, ओएमआर सीट में रंग देना है, गिन लेना है, मिला देना है। इसके बाद भी आपके पास 1 घंटे बचे होंगे और बचे होंगे कम से कम 25 से 30 सवाल, 35 सवाल ऐसे बचे होंगे जो आपने सुना है, आपको आ नहीं रहे होंगे। उसमें एक ऑप्शन आ रहा होगा, 2 ऑप्शन आ रहा होगा, 3 ऑप्शन आ रहा होगा, किसी में 4 ऑप्शन है तो 3 आ रहा होगा, किसी में 2 है तो 1 आ रहा होगा, किसी में 3 ऑप्शन है तो 1 आ रहा होगा।
अब आपके पास बचे हैं एक घंटे और बचे हैं तीस से पैंतीस सवाल। अब बैठना है, पानी का बॉटल साथ रखिएगा, उसमें ग्लूकोज घोल लीजिएगा, दो तीन घूंट पीजिएगा और बहुत आराम से इस भाव के साथ, मेरा तो हो ही रहा है, मेरा तो हो ही रहा है, जितना मुझे आता है उतना ही सबको आता है, और सच में बताऊं उतना ही सबको आता है। अब शुरू होती है, आप प्री पास कर रहे हैं, इसकी घोषणा कैसे? जो आपके 25 से 30 सवाल हैं ना, वो सवाल ऐसे डिजाइन किए जाते हैं कि मुकम्मल तौर पर किसी को ना आए। अब जितना आप मुक्त रहेंगे, जितना आप प्रसन्न रहेंगे, जितना आप दबाव में नहीं रहेंगे, उन 25 से 30 सवालों में आप आंसर निकालना शुरू कीजिए, वो आपका रिस्क गेम है। एक ऑप्शन पढ़िए, दूसरे से मिलाइए, दूसरा पढ़िए, तीसरा से मिलाइए, क्योंकि ये कहीं न कहीं आपने सुना है, ठीक। और वहां हर व्यक्ति का तरीका अलग होता है। पता चला किसी को ए आ रहा है, आपने सवाल पढ़ा, ठीक, चार ऑप्शन हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। पहला ऑप्शन आपको एक स्टेटमेंट पता है, वन स्टेटमेंट पता है। अब जो नीचे कूट बनाया गया है ए बी सी डी, पहला दूसरा सही है, दूसरा तीसरा सही है, तीसरा चौथा सही है, पहला चौथा सही है। मान लीजिए आपको पहला ही आ रहा है और कोई नहीं आ रहा है, तो आप देखिएगा पहला ऑप्शन किस में किस में है, ए में भी पहला है, बी में भी पहला है, सी में भी पहला है, डी में भी पहला, चारों में पहला नहीं रहेगा। मान लीजिए दो में है, ए और सी में पहला है, तो बी डी काट दीजिए, यानी आप पचास परसेंट उस आंसर को सही कर लीजिए। अब इसके बाद दिमाग लगाइए, अगर कोई भी नहीं दिमाग लगता है तो आपने पचास परसेंट सही किया है, रिस्क ले लीजिए, जो चाहिए ट्रिक मार दीजिए। तो <coughs> छटनी की प्रक्रिया तभी आप बेहतर कर पाते हैं जब आप अपने ऊपर प्रेशर हावी नहीं होने देते। मैंने खुद का अनुभव है, विद्यार्थियों का अनुभव है कि विद्यार्थी जो सबसे बड़ी गलती करता है वो ये करता है कि याद रखिएगा, फिर से मैं दोहरा रहा हूं, कोई भी व्यक्ति, ये छह लाख जितने लोग बैठे हैं UPSC Prelims में तुरंत देखते देखते बीस पच्चीस सवाल से अधिक किसी को भी नहीं आता है। होता क्या है कि विद्यार्थी को लगता है कि अरे हमको तो पच्चीस ही आ रहे हैं, मेरिट तो हमारी सैंतीस क्वेश्चन, अड़तीस क्वेश्चन, चालीस क्वेश्चन जानी है, हम तो प्री फेल कर गए। जब वो सोचता है हम तो प्री फेल कर गए, उसे घबराहट होती है, उसे बेचैनी होती है, क्योंकि वो दबाव में जी रहा है। उसके बाद क्या होता है कि इस पच्चीस के बाद जो तीस बचे हैं, जिसमें से वो बीस सही कर सकता था, एक एक चुन करके, छांट करके, तुक्का लगा करके, वो बीसों के बीसों गलत हो जाता। बस यही prelims पास करने का राज छुपा है। यूपीएससी ये जानबूझ करके करती है, इन्हीं के माध्यम से वो टेस्ट करती है क्योंकि आप प्रेशर हैंडल कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जो आपकी नौकरी है उसमें रोज प्रेशर हैंडल ही करना है, वो यहीं से टेस्ट होता है। तो फिर मैं आपको आखिरी बार बता रहा हूं, पेपर खोलिएगा, एक नजर मारिएगा, जो जो सवाल सुने होंगे टिक मारिएगा, दस मिनट में काम हो जाना चाहिए। फिर दूसरे चरण में जो आपने गोल घेरा है, इसमें से कौन से सवाल हैं जो पहली नजर में एकदम सही कर दे रहे हैं, बीस से पच्चीस सवाल निकालिएगा, उसको पहली नजर में सही कीजिएगा, पानी पीजिएगा, एक घंटा बचा रहेगा। आराम आराम से यह सोचते हुए, अरे हम ही हम ही को आ रहा है, बाकी को तो और भी नहीं आ रहा है, हो गया हमारा।
ठीक, बस अच्छा अच्छा निकाल देना है। एग्जाम में ही अपना रिजल्ट डिसाइड मत करने लगिएगा कि हम फेल कर गए, हम ये कर गए, हम वो कर गए, ठीक ना। कुछ नहीं, न परेशान होना है न घबराना है, एग्जाम ही तो है, जिंदगी थोड़ा है। ठीक, तो जब पहली बार 20 से 25 क्वेश्चन निकाल दें, उसके बाद 30 से 35 क्वेश्चन, 25 से 35 के बीच आपके क्वेश्चन बचे रहेंगे। बहुत इत्मीनान से पानी पीते हुए प्रसन्न भाव से उन क्वेश्चनों से खेलना है आपको, उन क्वेश्चनों से खेलना है आपको। खेलते रहिएगा, आंसर निकलते रहेंगे। और वे क्वेश्चन जो आपने कभी नहीं देखे हैं उनको छूना भी नहीं है, उन पर टाइम भी नहीं जाया करना है। और याद रखिएगा, भरोसा कीजिए, मुझ पर भरोसा कीजिए, कोई ऐसा विद्यार्थी नहीं है जिसके सामने UPSC Prelims में 25-30 क्वेश्चन ऐसे न आते हों जो उसने कभी सुना भी होगा। सबकी हालात एक जैसी रहती है, बस कौन उस एग्जाम हॉल का प्रेशर हैंडल कर लेता है, कौन दूसरे चरण में जो सवाल आ रहे हैं पक्का, उसके बाद दूसरे चरण में कितने रिलैक्स फेस से क्वेश्चन सॉल्व कर लेता है, बस यही करना है। तो आने वाले कुछ दिनों तक, 2-4 दिनों तक प्रसन्न रहिए, अच्छा खाना खाइए, खूब सोइए, कुछ भी नई चीज़ न पढ़िए, किसी भी स्टूडेंट से पूछा पाछी मत कीजिए, अपना मूल्यांकन मत कीजिए, हमने क्या किया क्या नहीं किया, कितना पढ़ा, कुछ नहीं कीजिए। प्रसन्न रहिए, बस यही कहिए आपकी तैयारी बहुत बढ़िया है, खूब मेहनत से पढ़ा है, इस भाव से एग्जाम में जाइए। खेलना ही तो है, थोड़ा सवालों से खेल लेंगे, एग्जाम ही तो है, जिंदगी थोड़ा है। तो जाइए, विजयश्री आपका इंतजार कर रही है। मेरी ढेर, मेरे तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं, मेरी तरफ से ढेर सारी बधाइयां, मेरे तरफ से ढेर सारा आशीर्वाद। विजयी भव, यशस्वी भव।